इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन से कोई भी फ़ोटो, वीडियो, एपीके फ़ाइल, कोई सी भी फ़ाइल अपनी टीवी में भेजना चाहते हैं तो वो कैसे भेजें, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। देखिए, सबसे पहले आपको अपने टीवी के प्ले स्टोर में चले जाना है। देखिए कैसे आएंगे आप, यहाँ पर ऐप्स में आ जाएं, ऐप्स में, और यहाँ पर आपको प्ले स्टोर दिख जाएगा, इसे ओपन कर लें। अब यहाँ पर आपको ऊपर सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, सर्च के ऑप्शन पे आपको आना है। यहाँ पर कीबोर्ड आप ओपन कर लें। यहाँ देखिए क्या लिखना है आपको, ध्यान से देखिए, send send files to TV, पूरा लिख दें, लेकिन कुछ वर्ड लिखने में ही आ जाता है। तो इस एप्लीकेशन को आपको अपनी टीवी में इंस्टॉल कर लेना है। देखिए मैंने इंस्टॉल कर रखा है इसे, ठीक है। अब जैसे इसे मैंने यहाँ पर इंस्टॉल किया, इसी तरीके से आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में भी इसे इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखें, जो वाईफाई आपकी टीवी में कनेक्ट है, हो सकता है आपके घर में कोई वाईफाई लगा हो, तो जो वाईफाई आपकी टीवी में कनेक्ट है वही वाईफाई फ़ोन में कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है। तो ही ये एप्लीकेशन से आप कुछ भी भेज सकते हैं। अगर आपके घर में वाईफाई नहीं लगा है तो फ़ोन का जो हॉटस्पॉट है वो टीवी में कनेक्ट कर दीजिए, उसकी मदद से भी आप एप्लीकेशन भेज सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको करना क्या है, ओपन कर लें और यहाँ पर भी इसे ओपन कर लें। अब देखिए टीवी में आप भेज रहे हैं तो टीवी में रिसीव करिए, हमें यहाँ भेजना है तो यहाँ पर रिसीव पे सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पर आ जाएगा। अब फ़ोन में तो अब आपको अगर कुछ भेजना है तो सेंड के ऑप्शन पे क्लिक करें। अब यहाँ पर आप देख लें आपको क्या भेजना है। जैसे मैं कैमरे से कुछ भेज देता हूँ या फिर कुछ अच्छा सा मैं भेज देता हूँ, मुझे क्या भेजना है, तो एक फ़ोटो चुन लेता हूँ मैं और उसे भेज देता हूँ, ठीक है। मैंने फ़ोटो पे क्लिक किया तो ये आपको टीवी का नाम नज़र आ जाएगा, इस पर क्लिक करें तो आप देखेंगे सामने चली गई है, सक्सेस हो गया है, ठीक है। अब आप इस चीज़ को देखें कैसे, देखना है आपको तो यहाँ बाहर आ जाएं, पूरी तरीके से बाहर आ जाएं। आपकी टीवी में आपको एक फाइल एक्सप्लोरर इंस्टॉल करना होगा, यानी फाइल मैनेजर इंस्टॉल करना होगा। ये देख सकते हैं, ये भी मैंने प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया है, तो आप भी फाइल मैनेजर को इंस्टॉल कर लें। फिर देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसडी कार्ड का, इसे ओपन करें।
और डाउनलोड का एक फोल्डर मिलेगा। डाउनलोड के फोल्डर में आपको वो भेजी गई इमेज दिख जाएगी। आप देख सकते हैं ये इमेज है जो मैंने अभी भेजी थी, ठीक है। तो इस तरीके से आप कोई भी इमेज, एप्लीकेशन कुछ भी भेज सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने एप्लीकेशन भी भेजी थी, इसी मदद से एपीके आप देख सकते हैं। इसी तरीके से मैंने एपीके भी भेजी थी। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।